नमश्कार आप देख रहे हैं पलपल पत्यहाबाद में करोना के लक्षन मिलने के बाद एक वर्षिया बच्चे को आईसोलेशन वार्ड में रखा गया यह बच्चा बी थी एक मार्च को इटली के रोल इलाके से पत्यहाबाद में अपने परीजनों के साथ आया था एरपोर्ट से यात्यों की लिस्ट मिलने के बाद हस्पितार परवंदन की ओर से इटली सी आई कुल 11 लोगों को चैक अप के लिए बलाया गया अब जब इस बच्चे क्या चैक अप किया गया तो बच्चा खांसे जुकाम से ग्रस था जिसके बाद हस्पितार परवंदन की ओ को लेकर लैप से रिपोर्ट आ जाएगी जिसके बाद अगर रिपोर्ट नेगेटिव आती है तो बच्चे को आईसोलेशन वार से घर भेज दिया जाएगा और पॉजिटिव आने पर उसका इलाज शुरू किया जाएगा और इसी के साथ देखते रहे हैं पलपल की विशेश रिपोर्ट आएगी उसके बाद इसको जैसे भी रिपोर्ट आएगी उसके बाद इनको बेद दिया जाएगा एक साल का बच्चा है क्या है वाला है तो यह अभी इटली से आए है और अभी सस्पेक्टिड केस में है पुष्टी कंफर्मेशन जो रिपोर्ट आने के बाद इसकी हो पाएगी तब तर इसको अब्जर्वेशन में अमने निगराने में आइसुलेशन वाड जो कि जीएस फक्याबाद में त्यार क्या गया उसके अंदर रखा हुए प्रात्मिक जांच के अंदर क्या इसके सिम्टिम पाए गए हैं सर इस तरह के रूटीन जो कोरोना के स्पेक्टिड केस में जो पाए जाते हैं जैसे कि थोड़ा खांसी होना नजला जुकाम इस तरह के हैं एगें जब तक कि रिपोर्ट पुष्टी नियों और कंफर्मेशन दे तब त